ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है mosquitoes. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा entomology वाले पार्ट का अगला टॉपिक, that is mosquitoes. अब entomology वाले चैप्टर में हमने थोड़े से टॉपिक कर चुके हैं, जैसे कि आर्थ्रोपोड बॉर्न डिजीज किया था हमने, आर्थ्रोपोड से अलग अलग बीमारियां क्या होती हैं वो देखा था, उनको कैसे याद करना है वो देखा था। उसके बाद हमने डिजीज ट्रांसमिशन इन आर्थ्रोपोड्स देखा था, जिसके अंदर सवाल आता है बायोलॉजिकल ट्रांसमिशन ऑफ डिजीज पे, उसको भी हमने देखा था, that is cyclo developmental, propagative, cyclo propagative, ये सब कुछ। तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ आपको चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो प्लेलिस्ट के अंदर entomology वाली प्लेलिस्ट के अंदर आपको ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, that is mosquitoes या मॉस्किटो बॉर्न डिजीज। तो mosquitoes जो होते हैं, मुख्यतः अगर हम बात करें तो हम चार तरह के mosquitoes के बारे में देखेंगे, that is Anopheles, Culex, Aedes and Mansonia. ठीक है, तो ये चार तरह के mosquitoes के बारे में हम क्यों पढ़ना है, क्योंकि ये चार तरह के हैं जो मुख्यतः ज्यादातर बीमारियां फैलाते हैं। ठीक, तो पहले देख लेते हैं कि भाई इन चारों को हम साथ में देखेंगे और देखेंगे कैसे ये चारों अलग-अलग हैं एक दूसरे से। ठीक, आप चाहो तो anopheles को अलग नोट्स बना सकते हो, culex के अलग बना सकते हो, aedes के अलग बना सकते हो, mansonia के अलग बना सकते हो। मुझे कंपैरिजन के साथ इसलिए याद रखना अच्छा लगता है जिससे कि हम डिफ्रेंशिएट कर सकें और कंफ्यूज ना हो। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं कि भाई स्पीशीज कौन-कौन सी इनमें पाई जाती हैं। तो anopheles की मुख्यतः छह स्पीशीज हैं। anopheles की फ्लेवियाटलिस, मिनिमस, सिंडाइकस, स्टेफेंसी, कल्सिफिसिस और फिलिपिनेंसिस। जबकि culex की मुख्यतः एक पे ध्यान देना है, that is फैटिगन्स। aedes में aedes इजिप्टी तो हमने कईयों बार सुना है, उसके अलावा विटिटस होता है और एल्बोपिक्टस होता है। mansonia के बारे में बात करें तो एन्यूलिफेरा है, यूनिफॉर्मिस है, इंडियाना है और लॉन्गिपेल्पिस है। ठीक, तो इनके लिए एटलीस्ट नाम पता होने चाहिए। और इसके बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्या है तो उसमें हम anopheles की ये जो छह है ना, इनके हैबिटेट के बारे में आगे जाके देखेंगे कि कहाँ कौन सी पाई जाती है। अभी इसमें सिर्फ नाम पता होना चाहिए। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है कि भैया कौन सी बीमारी फैलाते हैं ये। तो बीमारी में anopheles तो यार हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि anopheles जो है वो क्या फैलाता है, मलेरिया। तो अब anopheles मलेरिया के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ये तो हमको पता है।
culex. Culex कौन कौन सी बीमारियों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? तो filariasis, bancroftian filariasis, encephalitis, Japanese encephalitis, West Nile fever और वेस्टर्न इक्विन इंसेफ्लाइटिस। ठीक, उसके अलावा aedes जो है उससे डेंगू होता है, filariasis, Rift Valley fever, Zika, yellow fever और चिकनगुनिया। जबकि mansonia जो है उससे मेलिन या बुर्जियन फाइलेरियासिस, सेंट लुइस इंसेफ्लाइटिस और चिकनगुनिया। ठीक, तो ये बीमारियों के नाम एटलीस्ट आपको पता होने चाहिए। अब भाई हमारे जहन में याद आता है कि याद कैसे करेंगे इसको, बीमारियों के नाम को। तो हमने अपने पिछले वीडियो में भी that was arthropod borne disease, उसमें बताया था कैसे याद करना है, फिर से बता देता हूँ। देखो culex में तो ना एक चीज याद रखना, culex में एल को याद रखना, तो एल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है culex में। तो एल फॉर देखो बेनक्रोफ्टियन फाइलेरियासिस, फाइलेरियासिस में एल आ रहा है, इंसेफ्लाइटिस में एल आ रहा है, उसके बाद वेस्ट नाइल फीवर में एल आ रहा है, फिर वेस्टर्न इक्विन इंसेफ्लाइटिस में एल आ रहा है। तो एक तो ऐसे याद कर सकते हो कि इसकी सारी बीमारियों में एल आते हैं, ठीक है, पहला तरीका। दूसरा तरीका जो हम याद करते थे that was कि तुमने बैंकॉक गए हो, बैंकॉक जाओ वहां के लड़के लड़कियां, चाहे जापान जाओ वहां के लड़के लड़कियां देखोगे ना तो बड़े क्यूट टाइप के दिखते हैं। इनफैक्ट कोई भी लड़के लड़कियां अगर वेस्टर्न कपड़े पहन लेना तो वो क्यूट लगते हैं। ऐसा नहीं है कि इंडियन ट्रेडिशनल कपड़ों में क्यूट नहीं लगते, वो भी बहुत क्यूट लगते हैं, बट याद करने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। तो इससे हमने क्या याद किया, बैंकॉक वाले, जापान वाले, वेस्टर्न कपड़ों वाले क्यूट लगते हैं, तो बैंकॉक से बेनक्रॉफ्टियन, जापान से जापानीज इंसेफ्लाइटिस, वेस्टर्न से वेस्ट नाइल फीवर और वेस्टर्न इक्विन इंसेफ्लाइटिस, और क्यूट से culex, याद रहेगा। तो बैंकॉक, जापान, वेस्टर्न कपड़ों में क्यूट लगते हैं, ठीक है। तो ऐसे याद कर सकते हो culex से होने वाली बीमारियां। ओके, अब आता है aedes. तो aedes से कौन कौन सी बीमारी होती है यार? aedes से ना एक तो याद रखना कि भैया aedes में आता है डी, तो डी से होता है डेंगू, ये तो याद रखना है, इसको तो बिल्कुल नहीं भूलना है। कुछ क्वेश्चंस है जो आपको फेल करा सकते हैं, उसमें से एक होता है aedes से क्या होता है, तो डेंगू। तो ये तो याद रहेगा ना, aedes में डी आता है तो डी फॉर डेंगू। उसके अलावा बाकी बीमारियों को कैसे याद करेंगे?
तो हमने पहले भी किया है ये वाले निमोनिक से। देखो, डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन, समझ गए? तो देखो आ, ये है आपका डोंगा, डोंगे में फिल कर रहे हैं रिफ्ट वैली से लाया हुआ, ये देखो जीभ लपलपा रही है, जायकेदार येलो चिकन। ठीक है, अब वेज नॉन वेज वाला नहीं बोलना सर, ये तो नॉन वेज को वो कर रहे हो, सिर्फ याद करने का तरीका है। इसमें ये हमारे प्यारे येलो चिकन को हमने नुकसान नहीं पहुंचाया है। देखो कितना खुश है ये, बढ़िया अंदर जाएगा, उसके बाद बाहर निकाल के छोड़ देंगे। ठीक है, किसी भी जानवर को प्रताड़ित नहीं किया गया इसमें। तो कैसे याद करेंगे? डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन। तो डोंगे से क्या हो गया? डोंगे से हो गया डेंगू, फिल से हो गया फाइलेरियासिस, रिफ्ट वैली से हो गया रिफ्ट वैली फीवर, जायकेदार से जाय जीका हो गया, येलो से येलो फीवर और चिकन से चिकनगुनिया। ठीक, तो ऐसे याद कर सकते हो कि aedes से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। तो डोंगे में फिल रिफ्ट वैली का जायकेदार येलो चिकन। ठीक है, डोंगे से हो जाएगा डेंगू, फिल से हो जाएगा फाइलेरियासिस, रिफ्ट वैली से हो जाएगा रिफ्ट वैली फीवर, येलो से हो जाएगा येलो, येलो से हो जाएगा येलो फीवर, चिकन से हो जाएगा चिकनगुनिया और जायकेदार से हो जाएगा जीका। याद रहेगा? तो ऐसे आप याद कर सकते हो aedes से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। याद हो गई? अब अगली आती है mansonia से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, ये कैसे याद करेंगे? तो यार देखो उसके शब्द में ही सारी बीमारियां हैं। mansonia के एम से क्या हो जाएगा? मेलियन फाइलेरियासिस। एस से क्या हो जाएगा? सेंट लुइस इंसेफ्लाइटिस। और निया से क्या हो जाएगा? देखो निया चिकन गुनिया, निया निया mansonia चिकन गुनिया, mansonia चिकन गुनिया, तो निया निया याद हो जाएगा। तो ऐसे याद कर सकते हो कि mansonia से कौन सी बीमारियां होती हैं, मेलियन फाइलेरियासिस, मेलियन फाइलेरियासिस हो गया, सेंट लुइस इंसेफ्लाइटिस हो गया और चिकनगुनिया हो गया। ठीक, तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया कौन कौन से मच्छर से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। अब यार anopheles से मलेरिया होता है, ये तो ना याद करा सकते हैं हम, ये तो हम जब बचपन से बायो लिया तब से पढ़ते आ रहे हैं। ठीक, इनफैक्ट उसके पहले से भी। तो हमने दो चीजें देख ली mosquitoes में, that is उनकी स्पीशीज देख ली और उनसे फैलने वाली बीमारियां देख ली। अब देख लेते हैं उनके बारे में थोड़ी और जानकारी एकत्रित करते हैं। तो पहले तो भाई anopheles को और क्या बोलते हैं? anopheles को सोफिस्टिकेटेड मॉस्किटो बोलते हैं। ये ना सब कुछ सोफिस्टिकेटेड चीजें आगे जाके करेगा, हम देखेंगे आगे।
और culex को एक्चुअली न्यूसेंस मॉस्किटो बोलते हैं। न्यूसेंस का मतलब हल्ला करना, आवाज करना, वो नहीं जब हम क्लास में बैठे रहते थे तो टीचर आके बोलती थी who is creating such a nuisances in the class, these boys are creating nuisance. तो न्यूसेंस मतलब हल्ला हल्ला शोरगुल वाला। तो एक्चुअली जो ये culex मॉस्किटो होता है ना, आपके पास से गुजरेगा तो वो लाउड नॉइज से क्रिएट करता है एक, तो इसलिए इसको न्यूसेंस मॉस्किटो बोलेंगे। अब जो aedes होता है उसको क्या बोलेंगे? aedes को टाइगर मॉस्किटो भी बोला जाता है। टाइगर को देखा है आपने? टाइगर जो होता है उसमें ब्लैक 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 धारियां होती हैं। ऐसे जब आप ये aedes मॉस्किटो देखोगे ना, दिख रहा है ये aedes मॉस्किटो, उसमें देखोगे ऐसी वाइट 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 धारियां हैं, पूरी ब्लैक बॉडी होती है, उसमें वाइट वाइट धारियां होती हैं। टाइगर में क्या होता है, येलो बॉडी और ब्लैक ब्लैक धारियां, उसी के जैसे जो हमारा aedes होता है उसकी ऐसी ब्लैक बॉडी होती है जिसमें वाइट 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 या येलोइश या वाइट धारियां होती हैं। समझ गए? इसीलिए इसको टाइगर मॉस्किटो बोला जाता है। समझ गए? तो ये देख लिया हमने कि भैया इन मच्छरों को और क्या बोला जाता है, anopheles को सोफिस्टिकेटेड मॉस्किटो, culex को न्यूसेंस मॉस्किटो और aedes को टाइगर मॉस्किटो। उसके बाद आता है फ्लाइट रेंज। तो फ्लाइट रेंज में कितना ये उड़ सकते हैं ज्यादा से ज्यादा, तो anopheles जो होता है करीब पांच किलोमीटर तक उड़ सकता है। culex जो होता है ना बहुत लंबी उड़ान, करीब ग्यारह किलोमीटर तक उड़ सकता है, जबकि अपना जो aedes है वो करीब सौ मीटर तक उड़ता है। ठीक है, ज्यादा नहीं उड़ता है। तो अब इसको याद कैसे करेंगे कि कौन कितना उड़ता है? तो एक्चुअली पहले तो कम और ज्यादा वाला देख लेते हैं। टाइगर, टाइगर को देखा है तुमने, बहुत दूर दूर तक नहीं दौड़ता है, थोड़ा उसमें ना ताकत बहुत होती है, दौड़ता बहुत तेज है और ताकत बहुत होती है। तो बहुत तेज और बहुत ताकत के साथ जब दौड़ेगा तो बट ऑब्वियसली लंबा नहीं दौड़ पाएगा, थोड़ा सा दौड़ पाएगा। तो सौ मीटर तक अच्छी तेजी से दौड़ के शिकार को पकड़ लेता है। तो ऐसे याद कर सकते हो, याद कर सकते हो, है ना, फैक्ट्स पे मत घुस जाना, नहीं सर आप गलत हो जी, ऐसा नहीं वो ऐसा नहीं, सिर्फ याद करने की बात है। ठीक है कि टाइगर मॉस्किटो, टाइगर है तो भैया सौ मीटर तक लपक के दौड़ेगा और पकड़ लेगा, तो tiger mosquito सौ मीटर। culex, culex में मैंने बोला था एक एक अल्फाबेट याद रखना, जिंदगी में बहुत काम आएगा, दैट इज एल। बोला था कि भैया culex में एल को याद रखना, एल तो ग्यारह किलोमीटर यानी E L E V E N, eleven, L आया यहाँ पे इलेवन। ऐसी न्यूसेंस मॉस्किटो क्यों? क्योंकि काफी लाउड नॉइज क्रिएट करता है, तो L for loud noise, L for eleven. तो culex में देखो एल हमारे साथ चलता जा रहा है, ठीक है, एल। ऐसी ना aedes में डी को याद रखना, डी से हमने क्या पढ़ा था, एक तो डेंगू पढ़ा था, है ना, और डी से ऐसे देखोगे तो दस दशक, एक दशक कितना होता है? एक दशक होता है टेन, तो दस दशक कितना हो जाएगा? हंड्रेड। ऐसे भी याद कर सकते हो, अलग अलग तरीके से याद करना चाहिए, ठीक है। तो दस दशक, यहाँ भी देखो डी डी डी, तो aedes के साथ डी चल रहा है और culex के साथ एल चल रहा है भाई साहब, चलता रहेगा, मजा आने वाला है जिंदगी में देखना, ठीक है। अब anopheles को कैसे याद करेंगे? देखो anopheles क्या है, anopheles भाई साहब अपने सोफिस्टिकेटेड टाइप के बंदे हैं, इतनी दूर ग्यारह किलोमीटर तक इतना लंबा ना जाएँगे, लेकिन बहुत कम सौ मीटर तक भी नहीं जाएँगे, एकदम सोफिस्टिकेटेड टाइप के बीच का रास्ता पकड़ेंगे, that is पांच किलोमीटर, हम खुश हैं। तो इसको भी कैसे याद करेंगे? anopheles को सोफिस्टिकेटेड कहते हैं, तो ये एस किसके जैसा दिखता है? फाइव के जैसा दिखता है, तो बस anopheles है सोफिस्टिकेटेड मॉस्किटो, तो एस फॉर सोफिस्टिकेटेड, एस के जैसा दिखता है पांच, तो पांच किलोमीटर, तो anopheles करीब पांच किलोमीटर तक उड़ सकता है, ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है। तो हमने ये देख लिया कि इनको और क्या कहते हैं, हमने ये देख लिया कि भैया आ, कितना उड़ सकते हैं। अब हम देख लेते हैं बाइटिंग हैबिट्स। तो बाइटिंग हैबिट्स में कुछ की याद रखना, जैसे कि culex की। culex ना मिडनाइट में काटता है और नीस के नीचे काटता है, लेग्स में काटता है, है ना, तो बिलो नी काटता है। इस पे एमसीक्यू आया हुआ है, तो याद रखना कि बिलो नी यानी कि लेग्स पे ज्यादातर काटता है। फिर आ गया आपके एल भाई साहब, culex का एल तो हमारी जिंदगी में रहेगा ही रहेगा, तो ये आ गया हमारा culex का एल, लेग्स पे काटता है कौन? culex. और अगर हम बात करें aedes की बाइटिंग हैबिट्स की, तो aedes जो होते हैं ना एकदम फियरलेस होते हैं, रिकरेंट बार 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 काटते हैं और दिन में काटते हैं, इनको डर नहीं लगता भैया, भाई तो टाइगर है अपना, भाई टाइगर है तो भाई तो दिन में काटेगा, किसी से नहीं डरता, ले आओ मच्छर मारने वाले रैकेट, हम बच के निकल जाएंगे। तो ये डे में काटते हैं। आगे अपना डी, aedes का डी अपने साथ चल रहा है भाई साहब, तो डी फॉर डे है ना। और रिकरेंट बाइटर्स यानी कि दोबारा आके काटते हैं, बार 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 आके काटते हैं, तो डी फॉर दोबारा, रिकरेंट बाइटर्स बार बार आके काटते हैं, दोबारा काटते हैं, दोबारा काटते हैं, दोबारा काटते हैं, ठीक है। और फियरलेस होते हैं, फियरलेस होते हैं यानी कि डरते नहीं हैं, ठीक है। तो फिर से डी आ गया, कितना सारा डी है भाई साहब, aedes में तो आपको डी ही डी मिलेगा, ठीक है। तो डी फॉर डे में काटते हैं, डी फॉर डरते नहीं हैं यानी कि फियरलेस होते हैं, डी से दोबारा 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 काटते हैं यानी कि रिकरेंट बाइटर्स होते हैं। समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो, aedes दिन में काटते हैं, डरते नहीं हैं, बार बार काटते हैं क्योंकि भाई अपना टाइगर है। जबकि culex जो है वो आधी रात को काटते हैं, लेग्स में काटते हैं यानी नीस के नीचे, ठीक है, घुटने के नीचे।
समझ गए? तो ये हो गया आपका बाइटिंग हैबिट्स। उसके बाद आता है ब्रीडिंग हैबिट्स। तो ब्रीडिंग हैबिट्स में क्या क्या आएगा? देखो, ब्रीडिंग हैबिट्स में अलग-अलग के अलग-अलग याद रखना, वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये ब्रीडिंग हैबिट्स। anopheles, anopheles कौन है अपना? सोफिस्टिकेटेड टाइप का बंदा है, तो साफ सुथरा, साफ सुथरा रहेगा, साफ सफाई से रहेगा। तो ब्रीडिंग यानी कि अंडे कहाँ देगा? साफ सुथरे पानी में, यानी कि क्लीन वाटर में देता है। जबकि जो culex है वो ना गंदे पानी में यानी कि पॉल्यूटेड वाटर में देगा, यानी कि जैसे नाली वगैरह हो गई, नल्ला वगैरह हो गया, नाला वगैरह हो गया, वो जब चोक हो जाते हैं ना उनमें देता है। समझ गए? पॉल्यूटेड, तो ये देगा पॉल्यूटेड में। पॉल्यूटेड होता है यानी कि नाली नाला ये सब जब चोक हो जाते हैं वहां पे अंडे देता है। तो देखो फिर आ गया हमारा नाली का एल, नाला का एल, तो नाली या नाला में जब चोक हो जाएंगे उसमें जाके ये देगा। इनफैक्ट आपके पॉल्यूटेड में भी आ गए दो दो एल, तो याद हो गया। जैसे कि इसके एग्जांपल के तौर पे अगर आप anopheles की बात करो तो क्लीन वाटर, फॉर एग्जांपल कहीं पे बारिश का पानी भर गया, साफ पानी रहेगा। फॉर एग्जांपल कोई तालाब है, छोटा सा तालाब वगैरह है, स्टेगनेंट वाटर है वहां पे, वहां पे दे देगा। या फिर कोई टैंक्स वगैरह है जहाँ पे साफ पानी भरा हुआ है वहां दे देगा। या फिर खेतों वेतों में जहाँ पे पानी भर जाता है वहां पे दे देगा। क्लीन वाटर में देगा, सोफिस्टिकेटेड भाई है अपना, है ना, तो सोफिस्टिकेटेड मॉस्किटो क्लीन में देगा। जबकि जो हमारा culex है वो तो एल फॉर पॉल्यूटेड वाटर है ना, तो कहाँ देगा? जैसे कि नाली वगैरह होती हैं, नाले वगैरह होते हैं, ये भी एल आ गया है ना, वो जब वो हो जाते हैं, चोक्ड हो जाते हैं, तब वहां पे पानी भर जाता है, गंदा पानी है याद रखना, उसमें देता है। तो ये जैसे कि नालियां हो गई, छोटी छोटी दरारें जहाँ पे गंदा पानी हो गया, सेप्टिक टैंक वगैरह जब भर के ओवरफ्लो होके भर जाता है, वहां पे नाले हो गए, इनमें जब स्टेगनेंट वाटर मिल जाता है और वहां पे गंदा पानी रहता है, वहां जाके culex अंडे देता है। समझ गए? तो culex एल याद रखना इसमें। अब आता है aedes. aedes कहाँ पे देता है अंडे? aedes में याद रखना आर्टिफिशियल कलेक्शन ऑफ वाटर में देता है। आर्टिफिशियल कलेक्शन ऑफ वाटर क्या हो जाएगा? आर्टिफिशियल यानी कि हम हमारे द्वारा एकत्रित की गई कोई चीजें जिनमें पानी आनी भर गया उसमें, जैसे कि घर में नहीं, आ, जैसे कोई डिब्बे बर्तन, टीन के डिब्बे या बाल्टी वगैरह ये खराब हो जाती है, हम ले जाके छत पे रख देते हैं, वो उसमें पानी भर जाता है बारिश में, उसमें अंडे दे देगा। आ, कांच के ग्लास, कांच के जार्स, कांच की बोतलें या प्लास्टिक की बोतलें, ये सब कुछ टूट फूट जाती हैं, खराब हो जाती हैं, इनको छत पे रख देते हैं, उनमें जाके अंडे दे देगा। या फ्लावर पॉट्स वगैरह जो होते हैं टूट टाट जाते हैं, या इनफैक्ट टायर वगैरह जो होते हैं वो रखे हुए हैं अगर छत पे पड़े हुए हैं, उनमें पानी भर जाता है तो उनमें भी अंडे दे देगा। समझ गए? तो आर्टिफिशियल कलेक्शन ऑफ वाटर में तो एक्चुअली ना जितने भी खराब डोंगे, बर्तन वगैरह, डब्बा वगैरह होता है ना, डोंगे डब्बे वगैरह, ये सब खराब हो जाते हैं, छत पे फेंक देते हैं हम, उनमें पानी भर जाता है तो उसमें जाके अंडे देते हैं। तो फिर से जैसे कि डोंगा या डब्बा, इन सब में जब जब खराब हो जाते हैं, छत में आपने पटक दिए, तो ये आर्टिफिशियल है, हमने बनाए हैं तो, तो उनमें पानी भर जाता है, उसमें जाके अंडे देते हैं। तो डी फॉर डोंगा, डी फॉर डब्बा, तो हमारा aedes का डी आ गया, याद रहेगा। तो डोंगा, डब्बा, बर्तन वगैरह इन सब में जब अंडे देता है that is aedes देता है, याद रहेगा। यहाँ भी हमारा डी आ गया, तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद अगर हम mansonia की बात करें तो mansonia जो मॉस्किटो होता है वो किसमें अंडे देता है? वो ना जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं ना, वो जो आ, पानी के ऊपर तैरते रहते हैं पेड़ पौधे, उनकी पत्तियों में अंडर सरफेस पे उस पे अंडे देता है ये, उस पे ब्रीडिंग करता है ये। फॉर एग्जाम्पल कुछ के नाम अगर पूछे जाए तो जैसे कि वाटर हाइसिंथ होता है या वाटर लेटिस होता है, उनमें ये हो गया आपका वाटर लेटिस और ये हो गया आपका वाटर हाइसिंथ, ठीक है। इनके आ, इसके एक्चुअली साइंटिफिक नेम पे भी आपको वाटर लेटिस के साइंटिफिक नेम पे भी आपको क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको याद रखना, पिस्टिया स्टेटोइटिस। और इनफैक्ट वाटर हाइसिंथ के भी जो साइंटिफिक नेम है उसको भी एटलीस्ट याद रखना आ सकता है क्वेश्चन। तो ये होता क्या है, इसमें ना पानी में जो पेड़ पौधे तैरते रहते हैं, फॉर एग्जांपल हमने घर में एक छोटा सा कुंड बना लिया, उसमें हमने आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल नहीं सॉरी, सुंदर दिखने वाले पानी में तैरने वाले पेड़ लगा दिए। अब वो हमने लगा तो दिए, वो सुंदर तो दिख रहे हैं, लेकिन एक तो कुंड है, स्टेगनेंट वाटर है, ऊपर से यहाँ पे अंडर सरफेस में जाके mansonia ने अंडे दे दिए। ये कुछ इस तरह से अंडे देता है। अभी हम आगे देखेंगे कि कैसे देता है, ठीक है। अभी तो सिर्फ हम ब्रीडिंग साइट्स की बात कर रहे हैं। तो mansonia जो होता है वो पेड़ पौधों, पानी में तैरने वाले जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी पत्तियों पे अंडे देता है। अब इसको याद कैसे करेंगे, तो नाम क्या है इसका, आ, हमारे मच्छर का नाम क्या है, हमारे मच्छर का नाम है mansonia, ठीक, सॉरी, तो हमारे मच्छर का नाम है mansonia. तो जो mansonia मच्छर होता है वो एम ए एन, मैन, ठीक है, मैन है ये। अब मैन को सुकून कहाँ मिलता है? जो ये आदमी होता है या इंसान होता है, इसको सुकून कहाँ मिलेगा? इसको सुकून तो पेड़ पौधों में ही मिलता है ना भैया। तो मैन, मैन को सुकून के लिए क्या चाहिए? मैन को सुकून के चाहिए प्लांट प्लस वाटर। ये दो चीजें ही तो चाहिए आदमी को सुकून के लिए, ये दो ही चीजें तो चाहिए। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि मैन जो होता है उसको सुकून के लिए दो चीज चाहिए, एक तो पानी चाहिए आसपास और दूसरा प्लांट्स चाहिए आसपास। तो पानी वाले प्लांट में mansonia अंडे देता है, है ना। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया मैन को, जो मैन है, इंसान है, उसको अगर सोना है सुकून से तो उसको आसपास क्या चाहिए? उसको आसपास चाहिए वाटर और प्लांट। तो एक्वेटिक प्लांट में मैन सो सकता है, एक्वेटिक और प्लांट के पास मैन सो सकता है, तो एक्वेटिक प्लांट में mansonia अंडे देते हैं। समझ गए? ऐसे याद कर सकते हो। अब याद रहेगा ना भाई साहब कि ब्रीडिंग हैबिट्स, तो हमारा जो anopheles है वो क्लीन वाटर में, और culex जो है वो पॉल्यूटेड वाटर में, और aedes जो है वो आर्टिफिशियल कलेक्शन ऑफ वाटर में, और mansonia जो है वो एक्वेटिक प्लांट्स में, वाटर के एक्वेटिक प्लांट्स में। ठीक है, याद रहेगा। तो ऐसे आप याद कर सकते हो। आगे चलें। अब हमने देख लिया कि भैया कहाँ पे अंडे देते हैं। अब हम ये देख लेते हैं अंडे कैसे दिखते हैं इन लोगों के। तो सबसे पहले बात करते हैं anopheles की। तो anopheles ना एक एक अंडे देते हैं, मतलब सिंगल अंडे देते हैं। तो आ, याद है हमने क्या पढ़ा था, सोफिस्टिकेटेड का एस, तो एस फॉर सिंगल। तो ये सिंगल अंडे देते हैं, इनमें ज्यादा तामझाम नहीं, single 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 अंडे देते हैं। ऐसे झुंड में बहुत सारे एक बार में एक एक जगह नहीं पड़े रहते, सिंगल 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 अंडे देते हैं। और ये जो होते हैं ना बोट शेप के होते हैं, ये इस तरह के दिख रहे हैं, बोट शेप के होते हैं। और इसमें एक बहुत पिक्यूलर चीज होती है, इसमें फ्लोट्स होते हैं। फ्लोट्स दिख रहे हैं आपको? ये ये दिख रहा है आपको, ये होते हैं फ्लोट्स, ये होते हैं फ्लोट्स, दिख रहे हैं आपको, साइड में लगे हुए हैं, ये साइड में लगे हुए हैं, दिख रहे हैं, ये होते हैं फ्लोट्स। ठीक है, ये मदद करते हैं, ये तैरते रहते हैं अंडे इनके इसलिए। तो फ्लोट्स होते हैं anopheles के अंडों के पास, बोट शेप होते हैं और फ्लोट्स होते हैं, तो इस तरह से आप पहचान सकते हो। ठीक, जबकि जो culex के अंडे होते हैं ना, वो क्लस्टर में देते हैं। culex अंडे अपने क्लस्टर में कुछ इस तरह से एकदम खूब सारा गुच्छा दे देंगे। ऊपर से देखोगे तो कुछ इस तरह से दिखेंगे, साइड से देखोगे तो कुछ इस तरह से दिखेंगे। क्लस्टर में एकदम झुंड टाइप का अंडे का झुंड दे देते हैं। ठीक है, जबकि जो aedes होता है वो भी सिंगल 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 अंडे देते हैं, अलग अलग पड़े रहते हैं और सिगार के शेप के होते हैं। जो aedes होते हैं उनके अंडे सिंगल होते हैं, सिगार के शेप के होते हैं। लेकिन अगर तुम ध्यान से देखो तो इसमें कहीं भी फ्लोट्स नहीं है, है ना। ये जो फ्लोट्स इसमें थे ना, दिख रहे हैं, ये है, ये है, हमारे aedes में नहीं होते हैं। तो सिंगल अंडे की अगर आपको इमेज आएँगी तो आप ये जान सकते हो कि भैया सिंगल सिंगली सिंगली अंडे किसमें देते हैं, anopheles और aedes में। अब anopheles और aedes में से anopheles में फ्लोट्स होते हैं और हमारे aedes में फ्लोट्स नहीं होते हैं। तो ऐसे आप समझ सकते हो, ठीक है। और कैसे याद रख सकते हो कि भैया सिंगल सिंगल अंडे देते हैं। आ, कोई भी चीज अगर सिंगल होती है आ, तो उसमें उसके पहले आप क्या लगा देते हो, अ, अ बनाना, है ना, तो अ ए लगा देते हो, कोई भी सिंगल चीज है, अ बॉय, अ गर्ल, है ना, तो ए यानी सिंगल, तो ए फॉर anopheles और ए फॉर aedes, तो A for Anopheles, A for Aedes, A for single, तो सिंगल सिंगल अंडे anopheles और aedes देते हैं। ऐसे भी याद कर सकते हो, तो याद रहेगा कि सिंगल सिंगल अंडे दिए तो बाकी दोनों क्लस्टर में देंगे, ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर हम mansonia की बात करें तो बाकी दो तो क्लस्टर में देते हैं ना, तो culex भी क्लस्टर में देता है और mansonia भी क्लस्टर में देता है, तो ये भी क्लस्टर में देते हैं और इनके स्टार शेप्ड के होते हैं, ठीक है। अब अगर तुम देखो तो हमने क्या बताया था, हमने आपको बताया था कि ये जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं इनकी पत्तियों के अंडर सरफेस पे ये अंडे देते हैं। तो ये देते कैसे हैं अंडे, ये आपको दिख रहा है मच्छर mansonia ये आया, ये जो एक्वेटिक प्लांट है उसके नीचे की तरफ, ये देखो यहाँ दिख रहा है आपको, ऐसे नीचे की तरफ आपको अंडे देते हुए दिख रहा है, दिख रहा है ये यहाँ पे अंडे दे रहा है। और ये अंडे देखेंगे कैसे, ये देखो इसके, ये कुछ इस तरह से देना शुरू करेगा और पूरे जब दे देगा तो कुछ इस तरह से क्लस्टर दिखेगा। और फिर जब आप इसी को ऊपर से देखोगे तो ऐसे स्टार शेप्ड के दिख जाएँगे आपको, दिख रहे हैं, तो इसीलिए स्टार शेप्ड के होते हैं, समझ गए। तो आ, mansonia में आपको क्या याद रखना है कि स्टार शेप्ड के होते हैं और आ, ये तो हमने पढ़ लिया था कि एक्वेटिक प्लांट्स। अब ये स्टार शेप्ड के होते हैं, ये कैसे याद करेंगे? देखो हम सभी अपनी अपनी जिंदगी के स्टार हैं। तो मैन जो होता है, जो इंसान होता है या मैन होता है, मैन अपने आप में ही अपनी पिक्चर का स्टार होता है, मैन स्टार होता है, मैन अपनी पिक्चर का स्टार होता है, मैन स्टार, मैन स्टार होता है। तो ऐसे याद कर सकते हो, मैन स्टार होता है, समझ गए। तो ऐसे याद कर सकते हो कि स्टार शेप्ड के होते हैं। ओके, तो ये याद हो गया कि एग्स कैसे समझोगे, सिंगल सिंगल वाले कौन से हैं, तो सिंगल वाले ए से शुरू होने वाले सिंगल सिंगल देंगे, तो बाकी दोनों क्लस्टर। अब culex में क्लस्टर ऐसे भी याद कर सकते हो, C L U S T E R. तो ये देखो एल आ गया हमारे culex का एल, culex में तो एल हमारे साथ चलता रहेगा भाई साहब, सब में एल मिलेगा आपको, तो आपको याद रखना है कि एल culex का एल तो क्लस्टर नहीं होगा, ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका कि भैया एग्स दिखते कैसे हैं। उसके बाद आएगा लार्वा। देखो चार स्टेजेस होती हैं, हमको पता है मॉस्किटो की। एग स्टेज होती है, फिर लार्वा स्टेज होती है, फिर प्यूपा स्टेज आएगी, फिर एडल्ट स्टेज आएगी। अभी हम सबको समझेंगे एक एक करके। तो हमने एग्स तो देख लिए, अब हम देखते हैं लार्वल स्टेज जो होती है उसमें क्या होता है। अब देखो ये अंडे हैच हुए, उससे लार्वा निकला। अभी जो लार्वे होते हैं पानी के अंदर रहेंगे ये, ठीक है, पानी के अंडर सरफेस में है, पानी के नीचे है, कुछ इस तरह का दिखते हैं, दिख रहे हैं पानी में कितने सारे छोटे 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 मछलियों जैसे, मछलियों से याद आया भाई साहब, मैं स्कूल से लौटता था ना तो पानी भरा रहता था साइड में कहीं बारिश के सीजन में, अब जुलाई में तो अपने स्कूल शुरू होते थे, तो पानी साइड साइड में भरा रहता था। अब टिफिन में थोड़ा थोड़ा तो बचे ही रहता था, तो भाई तो मछली समझ के उनको खाना खिलाता था कि अरे मछलियां दिख गई, तो बिस्किट अगर पड़ी है तो बिस्किट खिला दी थोड़ी सी, पराठा राठा पड़ा है तो छोटे छोटे करके पराठे खिला दिए। और मस्त मम्मी को आके घर पे बताते थे, मम्मी मम्मी अब ये ऐसे दिखते थे। अब छोटे बच्चे को क्या समझ में आएगा कि ये मच्छर के अंडे हैं कि क्या मछली है। अपन तो मछली समझ के मम्मी को आके बोलते मम्मी मछली को खाना खिलाया मैंने। मम्मी बेचारी सोचती थी थोड़ी सी दूरी पे घर है, उसको तालाब वाला अब नदी अदी कहाँ कहीं नर्मदा में डुबकी लगाने तो नहीं चला गया था। उनको क्या पता कि मैं मच्छर पाल रहा था, मतलब खाते नहीं थे उन लोग, पर मुझे क्या पता था उस समय। इनफैक्ट बाजू से लड़के लड़कियां निकलते थे, हे अर्पित ये क्या कर रहे हो तुम, ये मुझको क्या पता कि ये मच्छर, मैं तो मछली समझ के खिला रहा था। बचपन में अब यार सभी छोटे होते हैं, तो हम भी छोटे थे, तो हो गया। तो लार्वा एक्चुअली में देखोगे ना तो पानी में कुछ इस तरह से दिखते हैं, मगर इस तरह से तो दिख रहे हैं हमको पानी के अंदर, मगर जब अच्छे से उनको बड़ा करके देखोगे तो वो कुछ इस तरह के दिखते हैं, ऐसे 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 ऐसे। पर अब इनको डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, कैसे समझेंगे कि ये किसका लार्वा है, तो उसको हम समझते हैं, ठीक है। तो भाई पहले आ जाते हैं हम anopheles पे। तो anopheles का लार्वा जो होता है ना, वो वाटर सरफेस की एकदम पैरेलल, ये दिख रहा है, ये है तुम्हारा पानी का सरफेस, इससे एकदम चिपक के रहता है, ये पैरेलल रहता है, इसकी पूरी बॉडी पानी के सरफेस से चिपक के, ठीक है। ये आउटसाइड है और ये इनसाइड है पानी के, तो पानी के अंदर रहता है लेकिन लेकिन एकदम पानी के सरफेस से चिपका हुआ रहता है, ठीक है, अंडर सरफेस ऑफ वाटर में रहता है, तो वहीं से ये सांस वगैरह लेता है। तो ये इसीलिए इसको सरफेस फीडर कहते हैं, क्योंकि सरफेस से पूरा चिपका रहता है। अब क्योंकि ये सरफेस से चिपका रहेगा, लटका हुआ नहीं है, तो इसको साइफन ट्यूब की जरूरत नहीं होती है। साइफन ट्यूब क्या होती है? साइफन ट्यूब ये कुछ इस तरह की दिखती है, दिख रही है आपको, ये है, ये है, ये है, तो उस, वो क्या सांस लेने में मदद करती है, मगर क्योंकि ये पूरा का पूरा चिपका हुआ है तो इसको साइफन ट्यूब की या ट्यूब की जरूरत ही नहीं है अभी लार्वल स्टेज में, ठीक है। तो ये हो गया आपका लार्वा anopheles का। उसके बाद अगर आप बात करोगे culex की, तो जो culex होता है वो आपको परपेंडिकुलर या एक एंगल दे के अंडर सरफेस पे रहता है। दिख रहा है यहाँ पे, ये है पानी का सरफेस, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखो, ये ऐसा साइफन ट्यूब की मदद से एंगल दे के लटका हुआ है, या तो परपेंडिकुलर रहता है पानी के या एंगल दे के रहता है, पर पैरेलल नहीं रहता है, समझ गए। तो जो culex है वो पानी के, पानी से पैरेलल नहीं रहेगा, वो परपेंडिकुलर रहेगा, ठीक है, या एंगल दे के रहेगा। अब क्योंकि ये देखो, ये भाई साहब झूला झूला खेल रहे हैं, तो उनको लटकने के लिए कुछ तो चाहिए कि भैया किसी चीज की मदद से लटके जिससे कि बाहर सांस ले सके, तो साइफन ट्यूब इसमें होती है। तीनों में देखो आप, बाकी तीनों में साइफन ट्यूब होती है। साइफन ट्यूब जिसमें नहीं होती वो होता है anopheles. क्यों नहीं होती? भाई को जरूरत ही नहीं है, पूरा का पूरा पैरेलल लटका हुआ है, तो इसीलिए anopheles को साइफन ट्यूब की जरूरत नहीं है, बाकी तीनों को है। अब ना बाकी तीनों में ही पढ़ोगे ना तो तीनों में ही, तीनों ही परपेंडिकुलर, अ, रहते हैं या एंगल दे के लटके रहते हैं, मगर फर्क देखो, अ, जो mansonia है उसको तो तुम अलग से समझ जाओगे, क्यों? क्योंकि ये दिख रही है, ये क्या है, ये क्या दिख रहा है, ये एक्चुअली में जो पेड़ है ना उनकी जड़ें हैं। एक्वेटिक प्लांट के पत्तियों में उसने अंडे दे दिए थे, अब वही एक्वेटिक प्लांट की जो जड़ें हैं उससे जाके ये लटका हुआ है हमारा mansonia का लार्वा, ठीक है। तो ये भी अलग में समझ में आ जाएगा। देखो तो हमको ना anopheles का लार्वा अलग समझ में आ जाएगा क्योंकि वो पूरा पैरेलल वाटर सरफेस के पैरेलल चिपका हुआ रहेगा, जबकि हमको mansonia का लार्वा भी समझ में आ जाएगा क्योंकि हमको पेड़ पौधों की जड़ें दिख जाएंगी, तो ये भी समझ में आ जाएगा। कंफ्यूजन किसमें होता है? कंफ्यूजन होता है कि भैया culex और aedes, इनके लार्वा में हमको कंफ्यूजन होता है कौन सा culex है और कौन सा aedes है, इनके लार्वे में। तो इसको समझने के लिए सबसे सिंपल चीज, जो culex की साइफन ट्यूब है ना, ये देखो कितनी लंबी है, दिख रही है, इतनी लंबी है। जबकि जो aedes की साइफन ट्यूब होती है ना वो छोटी होती है, देखो बस इतनी सी है, दिख रही है। तो इसके मुकाबले में culex की कितनी लंबी है। तो ऐसे याद कर सकते हो कि भैया culex की साइफन ट्यूब लंबी एयर ट्यूब लंबी होती है, जबकि जो aedes होती है उसकी एयर ट्यूब शॉर्ट होती है। यहाँ याद रखने के लिए देखो फिर एल आ गया, आ गया culex का एल, तो एल फॉर लॉन्ग, तो लॉन्ग एयर ट्यूब होती है culex की और शॉर्ट एयर ट्यूब होती है aedes की। समझ गए? तो यहाँ पे भी आपका एल चला आ रहा है, ठीक है, याद रहेगा। तो culex की लंबी एयर ट्यूब होती है जबकि aedes की छोटी। तो इसके चारों में डिफ्रेंशिएट करते बन जाएगा आपको, anopheles, culex, aedes और mansonia में। anopheles एकदम पैरेलल टू द सरफेस होता है, चिपका हुआ होता है, इसलिए साइफन ट्यूब भी नहीं चाहिए इसको। जबकि बाकी तीन जो होते हैं वो एंगल देखिए परपेंडिकुलर होते हैं। अब बाकी तीन में से mansonia जो होता है वो पेड़ पौधों की जड़ों के साथ लटका हुआ होता है, तो वो भी अलग समझ में आ जाएगा। बचे culex और aedes, तो Culex L, L for long, तो लॉन्ग एयर ट्यूब होती है culex में, जबकि जो aedes होती है उसकी एयर ट्यूब शॉर्ट होती है लार्वल स्टेज में। समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ऐसे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। और साइफन ट्यूब किसमें नहीं होती है ये आपको पता चल गया, समझ में आ गया, याद रहेगा, क्योंकि एकदम चप, चिपका हुआ है सरफेस से, तो साइफन ट्यूब ना उसको लटकने के लिए चाहिए ना सांस लेने के लिए चाहिए अभी। समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो। अब यार प्यूपे स्टेज तो ठीक है, प्यूपे स्टेज में आ, अब anopheles जो है, अब देखो बाकी लोगों की साइफन ट्यूब जो है वो लटक लटक के लंबी और नैरो हो गई है सबकी, सभी ये तीनों ही लटके हुए थे तो लंबी और नैरो हो गई है, जबकि anopheles को लटकने की जरूरत ही नहीं थी उस समय, एकदम सरफेस से चिपका हुआ था, इसलिए इसकी साइफन ट्यूब प्यूपल स्टेज में ब्रॉड और शॉर्ट होती है। समझ गए? तो जो तीसरी स्टेज होती है मच्छर की, पहली एग थी, दूसरी लार्वा थी, जो तीसरी स्टेज है वो प्यूपे है और चौथी स्टेज एडल्ट होती है। तो जो प्यूपे स्टेज है उसमें anopheles की साइफन ट्यूब ब्रॉड और शॉर्ट होती है, चौड़ी और छोटी होगी, क्योंकि लटका ही नहीं हो तो लंबी और नैरो हो ही नहीं, बाकी तीनों लटके थे तो लंबी और नैरो है। अगर तुम यहाँ mansonia वाला देखोगे ना, तो ये जो दिख रहा है ये ये वाला सरफेस दिख रहा है, यहाँ से एक्चुअली फोटो ली गई है, है ना, बाकी सबकी साइड से ली गई है, इसकी सामने से ली गई है, इसलिए तो आपको ऐसा दिख रहा है। और वो क्यों? क्योंकि ये देखो ये फिर वही पेड़ों की जड़ों से लटका हुआ है। समझ गए?
तो ऐसे आप समझ सकते हो। मुख्यतः लार्वल स्टेज और एडल्ट स्टेज पे ही क्वेश्चन आते हैं, तो उनको याद रखना। तो ये हो गया हमारी थर्ड स्टेज। फोर्थ स्टेज जो मॉस्किटो की आती है ना, वो होती है एडल्ट। अब भाई साहब बड़े हो गए हैं, तो कैसे याद करेंगे कौन सा कौन सा मच्छर है। तो अगर हम anopheles की बात करेंगे तो anopheles जब भी किसी सरफेस पे जाके बैठता है ना, जैसे हमारे शरीर पे आके बैठा काटने के लिए या कहीं भी, तो वो ना ऐसा जो उसका पीछे की पीठ होती है ना, उसको उठा के बैठता है, समझ गए? यानी कि जिस भी सरफेस पे वो बैठेगा उस पे एक एंगल दे के बैठता है। यहाँ दिख रहा है आपको, ये एंगल है, तो इंक्लाइंड एंगल पे सरफेस से इंक्लाइंड एंगल दे के बैठता है, समझ गए? ऐसा पूरा पैरेलल नहीं बैठा हुआ है, एंगल दे के है, क्योंकि इसने अपना जो पीठ है या बैक है उसको उठा के रखा हुआ है। जबकि बाकी तीनों को, बाकी जो दूसरा है that is culex, वो अगर देखोगे तो हंचबैक, इसने अपनी पीठ को नीचे रखा हुआ दिख रहा है। तो जो आपका सरफेस है जिसपे वो बैठा हुआ है उससे बैक, उस पे बैक रख के बैठा हुआ है, एंगल देके नहीं। अब ये हो गया आपका anopheles और culex. देखो जो aedes है वो तो देख के ही अलग ही समझ में आ जाता है। क्यों? क्योंकि aedes जो होता है काले रंग का होता है और उस पर व्हाइट व्हाइट या येलो येलो स्ट्राइप्स होती हैं, तो white stripe on black body and legs दिख रही है आपको, अलग ही दिख रही है। ये white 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 stripes body पे हैं, ये व्हाइट स्ट्राइप्स देखोगे तो उसके पाँव पे भी हैं, तो ये तो अलग ही समझ में आ जाता है, इसलिए तो टाइगर मॉस्किटो बोलते हैं। तो इसको पहचानने में तो कोई गलती नहीं होगी, टाइगर मॉस्किटो काले रंग का मच्छर, उसमें सफेद सफेद धारियां। जबकि ऐसे ही mansonia जो होता है वो भी आपको अलग ही समझ में आ जाएगा, बड़ा सा ब्राउन कलर का मॉस्किटो होता है और स्पेकलिंग्स आपको उसके पंख पे और पाँव पे स्पेकलिंग्स भी मिलती हैं, ठीक है। तो स्पेकल्स आपको उसके पाँव में, पंखों पे मिल जाएंगे और ब्राउन कलर का बड़ा सा मच्छर होगा। तो ना कंफ्यूजन इन दोनों में तो नहीं होगा। mansonia बड़ा सा ब्राउन रंग का मच्छर होगा और स्पार्कल्स होंगे उसमें पंख पे और पाँव पे। वहीं जो aedes है वो भी आपको समझने में या पहचानने में गलती नहीं करोगे, क्योंकि काले रंग का मच्छर होगा, सफेद धारियां होंगी, इसमें भी नहीं। कंफ्यूजन होता है anopheles और culex में, तो इसको कैसे याद करोगे? anopheles जो है वो एंगल दे के बैठता है और culex जो है वो लगभग पैरेलल, मतलब उसका जो बैक होती है वो भी सरफेस को छूती है। तो ये दोनों में अंतर है। इसको याद कैसे करोगे? तो ये देखो anopheles है ना, तो ए एन फॉर anopheles, तो ए एन फॉर एंगल, तो anopheles जो होता है वो एंगल दे के बैठता है, ऐसे याद कर लो, A N for Anopheles, A N for angle, तो anopheles एंगल दे के बैठता है, तो culex जो होगा वो लगभग पैरेलल बैठेगा या बैक को नीचे रख के बैठेगा। एक तो तरीका ये है याद करने का। दूसरा तरीका क्या है, अलग अलग तरीके से याद करो ना तो कोई एक तो याद ही आ जाता है एग्जाम्पल में, एग्जाम में सॉरी। दूसरा तरीका देखो भैया, लार्वल स्टेज में ना हमारा जो anopheles था उसकी बैक को बिल्कुल रेस्ट मिला हुआ था, मिला हुआ था क्योंकि एकदम पैरेलल लटका, पैरेलल था वाटर सरफेस के, लटकना फटकना नहीं पड़ा था तो बैक में स्ट्रेन नहीं आया था। जबकि जो हमारा culex भैया थे वो देखो कैसे लटक के झूले और झूलियो झूला झूला खेल रहे थे, तो उनकी बैक जो है उसमें स्ट्रेन तो आएगा ही यार, इतना लटके रहोगे तो, है ना। जबकि जो हमारा anopheles था उसकी बैक में कोई स्ट्रेन नहीं, आराम से वाटर सरफेस के पैरेलल था, ठीक है। तो अब भैया ये जो हमारा anopheles है इसकी बैक होगी अच्छी स्ट्रांग, और जो हमारा culex है इसकी बैक हो जाएगी वीक। तो anopheles जो है इसकी बैक स्ट्रांग है तो बैक को ऊपर करके बैठेगा, क्योंकि उस, जबकि जो culex है उसकी बैक वीक हो गई क्योंकि लटका हुआ था, लटका हुआ था, स्ट्रेन आ गया, इसलिए वो बैक को नीचे रख के बैठेगा। ये दूसरा तरीका याद रखने का। तीसरा तरीका anopheles का, anopheles में याद है हम क्या बोलते आ रहे हैं कि भाई साहब जो होते हैं सोफिस्टिकेटेड होते हैं, होते हैं। अब अगर तुमको याद हो बचपन में जब हम छोटे, मतलब बचपन में तो सभी छोटे होते हैं, हम तो अभी भी छोटे हैं, तो बचपन में जब हम छोटे होते थे तो हम जब रेस्टोरेंट वगैरह में खाना खाने जाते थे तो एकदम मस्ती मस्ती करते हुए बैठे रहते थे, तो एकदम मम्मी क्या बोलती थी, अच्छे से बैठो सोफिस्टिकेटेड तरीके से, पीठ ऊपर करके स्ट्रेट होके, और वहीं पे सारी भूख मर जाती थी। पर ठीक है, एकदम पीठ ऊपर करके ऐसे सीधे होके बैठ जाते थे। तो हमारा anopheles भैया भी तो सोफिस्टिकेटेड है ना, anopheles भी तो सोफिस्टिकेटेड है, इसीलिए वो ऐसे पीठ ऊपर करके बैठता है। तो ऐसे भी याद कर सकते हो, सोफिस्टिकेटेड है भाई अपना anopheles, तो सोफिस्टिकेटेड तरीके से बैठेगा। तो सोफिस्ट ये भी तो रेस्टोरेंट में ही आया है ना खून चूसने के लिए, तो मतलब अपने शरीर उसका रेस्टोरेंट है, खून चूसने के लिए आया है, तो वो भी सोफिस्टिकेटेड तरीके से पीठ ऊपर करके बैठेगा। तो ऐसे भी याद कर सकते हो, समझ गए। तो ये हो गए आपके मच्छरों के बारे में पूरी जानकारी कि भैया आ, उनकी चारों स्टेजेस और इनको इमेजेस को याद रखना, इनकी इमेजेस पे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो हमने चारों स्टेज देख ली, पहली देख ली हमने एग स्टेज, दूसरी हमने देख ली लार्वल स्टेज देख ली, तीसरी हमने प्यूपल स्टेज देख ली, और चौथी हमने एडल्ट स्टेज देख ली, ठीक है। तो लार्वल स्टेज और एडल्ट स्टेज की इमेजेस पे कईयों बार क्वेश्चन आ जाता है, तो उसको एमसीक्यूज भी आते हैं, तो उनको याद रखना, ठीक। उसके बाद आते हैं थोड़ा सा और जानकारी मच्छरों के बारे में। तो उसमें ना एक कभी-कभी, कभी-कभी नहीं कईयों बार short note, very short note आ जाता है आपका aedesaegyptiindex पे, या वाइवा में पूछ लेते भैया aedesaegyptiindex क्या होता है। तो aedesaegyptiindex क्यों इस्तेमाल करते हैं? aedesaegyptiindex का हम इस्तेमाल इसलिए करते हैं ये देखने के लिए कि किसी एक जगह पे aedes मच्छरों की ब्रीडिंग कितनी हो रही है, aedes मच्छर जो है उनके अंडे कितने पाए गए, कितनी ब्रीडिंग वहाँ पे हो रही है, बहुत ज्यादा हो रही है, मतलब हम वहाँ पे अलर्ट घोषित कर देते हैं कि भैया यहाँ पे aedes या डेंगू फैलने के चांसेस हैं। अगर आप दिल्ली वगैरह में देखोगे तो बहुत ये चीज होती है, aedesaegyptiindex में बहुत ध्यान दिया जाता है। तो aedesaegyptiindex क्या होता है, उसका फॉर्मूला है। देखो, हम किसी एक जगह पे अगर हमको अलर्ट घोषित करना है या चेक करना है तो बहुत सारे घर होते हैं वहाँ पे, बहुत सारे घर हैं, बहुत सारे घर हैं, बहुत सारे घर बना दो, बहुत सारे घर बना दो, है ना, बहुत सारे घर हैं। तो हम ना सारे घरों में एक जगह है, उसमें खूब सारे घरों में पहले तो हमने जाके चेक किया कि कहीं पे aedes मच्छरों की ब्रीडिंग या अंडे तो नहीं दिए। हमको पता है यार, घरों में जाके क्यों चेक किया, क्योंकि जो हमारा aedes था वो डब्बे, बर्तनों में, फ्लावर, टूटे फ्लावर पॉट्स में, ग्लास जार्स में, बोतलों में, टायर में, गमलों में, इन सब में अंडे देते हैं। तो ये सब तो घर ही में मिलेंगे ना, घरों की छत पे। तो जाके ना घरों की छत को देखते हैं हम कि भैया इसमें अंडे अंडे तो नहीं दिए। फिर ये काउंट करते हैं कि भैया कौन कौन से थे जिनमें, जिन घरों में अंडे दिए हैं, कौन कौन से हैं जिन घरों में अंडे नहीं दिए, इनको गिन लेते हैं हम। ठीक है, अब निकालते हैं Aedes aegypti index. Aedes aegypti index में नीचे डिनोमिनेटर में रखते हैं कि टोटल कितने घर आपने देखे थे मॉस्किटो ब्रीडिंग साइट्स के लिए, और न्यूमरेटर में देखते हैं कि उनमें से कितने घर ऐसे थे जिनमें आपको aedes के अंडे मिले या एक्चुअल ब्रीडिंग मिली। समझ गए? मान लो कि हमने 100 घर देखे और उसमें से 50 घरों में हमको aedes के ब्रीडिंग या aedes के अंडे मिले, aedesaegypti मच्छर के, तो हमारा aedesaegyptiindex कितना हो जाएगा, पचास बाय सौ, मतलब वन बाय टू यानी कि पॉइंट फाइव। समझ गए? तो ऐसे आप निकाल सकते हो aedesaegyptiindex. इसमें ना एक क्वेश्चन आता है कि ये कितना होना चाहिए, कहाँ पे ज्यादातर इस चीज का ध्यान रखना चाहिए। तो जो एयरपोर्ट या एरोड्रम होते हैं जहाँ पे प्लेन्स वगैरह लैंड करते हैं, या सी पोर्ट या बंदरगाह होते हैं जहाँ पे पानी के जहाज आते हैं, उनके आसपास का 400 मीटर का एरिया, मान लो ये एयरपोर्ट है तो इसके आसपास का 400 मीटर का दायरा जो होता है, है ना, या जो बंदरगाह है या सी पोर्ट है उसके आसपास का 400 मीटर का जो दायरा होता है वो aedes मॉस्किटो से फ्री होना चाहिए। इसीलिए वहाँ पे aedesaegyptiindex चेक किया जाता है और ये देखा जाता है कहीं मच्छर अच्छा तो नहीं है। क्यों? क्योंकि यार तुमने तो अपने शहर में, अपने देश में डेंगू फैला के रखा है, लेकिन हमको बाहर उसको एक्सपोर्ट नहीं करना है कि हम बाहर भी भेजें, ये लीजिए हमारा इंडिया का डेंगू मच्छर, तो हमको ये भेजना भेजना नहीं है। इसीलिए हमारा ध्यान रखा जाता है कि उसके आसपास aedesaegyptiindex का ध्यान रखो और 400 मीटर तक aedes फ्री होना चाहिए, ठीक है। तो इस पर एमसीक्यू आता है, याद रखना। और aedesaegyptiindex में वेरी शॉर्ट नोट आता है, तो इसका फॉर्मूला तो याद ही रखना, ठीक। आगे चलें तो हमने देख लिया aedesaegyptiindex. अब देख लेते हैं हम लाइफ साइकिल कि भैया ये जो अंडे हमने स्टेजेस देखी ना, egg stage, larval stage, pupal stage और एडल्ट स्टेज, ये कितना समय लेती हैं। क्योंकि लाइफ साइकिल तो हमारे मच्छर की चार स्टेजेस हैं, अंडे रहेंगे, फिर लार्वा बनेगा, फिर प्यूपे बनेगा, फिर एडल्ट हो जाएगा वो। तो ये कितने कितने दिन लेती हैं ये स्टेजेस। अंडे करीब एग स्टेज जो होती है वो करीब एक से दो दिन रहती है, उसके बाद वो लार्वे में तब्दील होते हैं। लार्वल स्टेज करीब पाँच से सात दिन होती है, उसके बाद वो प्यूपे बन जाते हैं। प्यूपल स्टेज करीब एक से दो दिन होती है, उसके बाद पूरा एडल्ट हमको मिल जाता है। और ये एडल्ट करीब दो हफ्ते यानी कि लगभग चौदह दिन तक रहता है, ठीक है। तो लाइफ साइकिल को अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली, जो मच्छर की लाइफ साइकिल होती है वो करीब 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 तीन हफ्ते की होती है। अगर हम एग से एडल्ट तक की बात करें, यानी कि ये तीन स्टेजेस की बात करें, तो ये तीन स्टेजेस यानी कि एग से एडल्ट तक होने में करीब सात से दस दिन लगते हैं। मच्छर का पूरा का पूरा लाइफ स्पैन जो होता है करीब आठ से चौंतीस दिन का होता है, ठीक। अब ये जो लाइफ स्पैन है ये डिपेंड करता है आसपास के वातावरण में कि वहाँ का तापमान कितना है, वहाँ पे ह्यूमिडिटी या आर्द्रता कितनी है। तो टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी पे निर्भर करता है कि वो मच्छर कितना जिएगा, लाइफ स्पैन कितना रहेगा। याद रखना यहाँ हमने बात रेंज में की है, एक से दो दिन, पाँच से सात दिन, एक से दो दिन, लगभग चौदह, लगभग तीन हफ्ते, सात से दस दिन, आठ से चौंतीस दिन, क्योंकि आप कह नहीं सकते ना कितने दिन में हो जाएगा, परफेक्टली नहीं कह सकते, इसीलिए रेंज की बात करते हैं। क्यों? क्योंकि हर जगह की टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी अलग-अलग होती है, तो उस पर अलग-अलग डिपेंड करता है। समझ गए? तो इनको भी याद रखना, life cycle of mosquito. Okay, उसके बाद आते हैं हम थोड़ी सी जानकारी कि भैया हैबिट्स, अलग-अलग mosquitoes की हैबिट्स अलग-अलग होती हैं, उनको भी थोड़ा सा देख लेते हैं हम। पहली होती है फीडिंग हैबिट्स। फीडिंग हैबिट्स में देखो, आ, जो मच्छर होते हैं ना, उनके जो मेल मच्छर होते हैं वो हमारे जैसे मासूम होते हैं, उनको कोई मतलब नहीं खून ऊन चूसने से, वो पेड़ पौधों के जूसेस पे, प्लांट जूसेस पे निर्भर रहते हैं, वो उसी में खुश रहते हैं। खून तो औरतें चूसती हैं ना, मतलब मच्छर औरतें हैं, मतलब फीमेल औरतें, दिल पे मत लेना। तो फीमेल mosquitoes जो होती है ना, वो ब्लड मील लेती हैं। मेल मॉस्किटो तो हमारे जैसे सीधे होते हैं, खून तो औरतें चूसती हैं, तो ब्लड मील, सॉरी क्या दिल की बात जबान पे आ जाती है। तो फीमेल mosquitoes जो होते हैं वो एक्चुअली ब्लड मील लेती हैं। तो कब, कितने दिनों में? तीन दिन, तीन में से हर तीन दिन में उनको ब्लड मील की जरूरत पड़ती है। और भाई साहब इसके लिए ना फीमेल तीन तीन किलोमीटर तक उड़ सकती है ना। ये तो हमको पता ही है। और लड़कियां जो होती हैं खाने की जब उनको मचती है ना, वो कहीं भी जा सकती, कितनी दूर भी जा सकती है। तृष्णा शांत होनी चाहिए खाने की। तो फीमेल जो होती है करीब तीन किलोमीटर तक ट्रेवल कर सकती हैं आ, अगर उनको भूख लगती है तो। मतलब दिल पे मत लेना, आदमी भी कई होते हैं जो खून चूसते हैं और खाने के लिए कहीं भी जा सकते हैं, मगर हम यहाँ सिर्फ mosquitoes की बात कर रहे हैं ना। तो मेल प्लांट जूसेस पे निर्भर करते हैं और खून तो औरत चूसती है, तो फीमेल्स ब्लड मील लेते हैं। अब इसमें दो शब्द हैं, एंथ्रोफिलिक और जूफिलिक, ठीक है। ये शब्द वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एंथ्रोफिलिक इज जो ह्यूमन ब्लड को प्रेफर करते हैं, जूफिलिक इज जो एनिमल ब्लड को प्रेफर करते हैं, ठीक है। तो जू का मतलब तो जानवर ही होता है ना, तो ऐसे याद कर सकते हो, जूफिलिक वो होते हैं जो एनिमल ब्लड को प्रेफर करते हैं, जबकि एंथ्रोफिलिक जो ह्यूमन ब्लड को प्रेफर करते हैं। टाइम ऑफ बाइटिंग में तो यार ज्यादातर, ज्यादातर की बात करें, ज्यादातर शाम को और रात में प्रेफर करते हैं मच्छर। रेस्टिंग हैबिट्स, रेस्टिंग हैबिट्स में भी दो शब्द याद रखना, एंडोफीलिया और एक्सोफीलिया। एंडोफीलिया मतलब मच्छर, वो मच्छर जो घर के अंदर रहना प्रेफर करते हैं। अब घर के अंदर कहाँ कहाँ पाए जाएंगे? घर के कोनों में जो अंधेरे कोने होते हैं वहां मिलेंगे, भूत प्रेत के अलावा वहां पे मच्छर भी मिलते हैं। उसके अलावा ऊपरी वॉल्स जो होती हैं, मतलब जो दीवारें होती हैं उनके ऊपर के एरिया में, वहां भी ऐसे चिपके रहते हैं ना भूत प्रेत, वैसे मच्छर भी रहते हैं। ऐसी फर्नीचर्स के नीचे, यानी कि पलंग अलंग के नीचे नहीं, वो भूत प्रेत ऐसे पलंग के नीचे जैसे रहते हैं, वैसे हमारे प्यारे मच्छर भी हैं। तो मच्छर और भूत लगभग एक जैसे ही होते हैं। तो ऐसे याद कर सकते हो कि घर के अंदर कहाँ कहाँ मिलेंगे, ये वाइवा में पूछते हैं। तो घर के कोनों में जहाँ अंधेरा रहता है, दीवार में ऊपरी भाग में, फर्नीचर के नीचे। एक्चुअली ये कौन सी जगह है? ये वो जगह है जहां पे आप आसानी से नहीं पहुंच सकते, इसीलिए ये वहां जाके छुपते हैं, फिर मौका देके अटैक करते हैं। फिर एक्सोफीलिया, एक्सोफीलिया क्या होता है? एक्सोफीलिया का मतलब होता है मच्छर जो कि घर के बाहर रेस्ट करना प्रेफर करते हैं। अब पेड़ पौधों के बीच में, जहाँ भेड़ बकरियां हम पालते हैं वहां पे, कुएं उएं के आसपास। तो एक्सोफीलिया आउटडोर्स, तो आप घर के बाहर पेड़ पौधे और जानवर जानवर जहाँ बांधते हैं, कुएं हुए जहाँ होते हैं, उसके आसपास रहना पसंद करते हैं एक्सोफीलिया। तो एंडोफिलिया ई एन, तो जहां भी ई एन यूज करते हैं मतलब वो अंदर के लिए यूज करते हैं, तो इंडोर्स के लिए एक्स, ई एक्स जो यूज करते हैं एक्सटर्नल, तो एक्सटर्नली, तो ई एन इंटरनली, एक्सटर्नली तो एक्सटर्नली आउटडोर, तो एक्सोफिलिया, ऐसे याद कर सकते हो, ठीक। उसके अलावा ब्रीडिंग हैबिट्स हम देख चुके हैं यार। ब्रीडिंग हैबिट्स में mansonia, aquatic vegetarian, vegetation, Aedes artificial collection of water, और culex जो होता है वो डर्टी और पॉल्यूटेड वाटर, anopheles जो होता है वो क्लीन वाटर में। तो ये तो हम पहले भी देख सक देख चुके हैं, मगर ये हमने इसलिए डाला है क्योंकि जो हमारा anopheles होता है ना, उसमें ना, उसमें याद है हमने छह स्पीशीज पढ़ी थी, उन छह स्पीशीज के भी हैबिटेट को देखना जरूरी है। तो हम उन छह स्पीशीज पे आते हैं। उसके पहले ना स्टेफेंसी के बारे में जानकारी रखना कि अर्बन मलेरिया कौन कराता है, इस पे एमसीक्यू आता है। तो अर्बन मलेरिया anopheles की स्टेफेंसी प्रजाति कराती है, anopheles स्टेफेंसी। ये क्यों? क्योंकि ये ज्यादातर प्रेफर करते हैं मैन मेड वाटर में अंडे देना, मतलब कि जैसे टैंक्स वगैरह हैं, कुएं वगैरह हैं, इनमें अंडे देना ये प्रेफर करते हैं। और ये सब आपको शहरी शहर और शहर के आसपास मिल जाएंगे, तो वहां पे इसलिए anopheles स्टेफेंसी अर्बन मलेरिया कराते हैं, ठीक। इसके अलावा ना आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है, जो मैदानी क्षेत्र हैं, प्लेन्स हैं, वहां पे anopheles की कौन सी प्रजाति ज्यादातर पाई जाती है। जो फुट हिल्स हैं, फुट हिल्स यानी जो पहाड़ों पे नीचे घाटियां नहीं होती हैं, पहाड़ों के नीचे घाटियां जो होती हैं, घाट होते हैं उसमें नीचे की तरफ घाटियों में, वहां पे कौन से मच्छर पाए जाते हैं। या कोस्टल रीजन, समुद्र के किनारे या नदियों के किनारे, वहां पे कौन से मच्छर पाए जाते हैं, anopheles की कौन सी प्रजाति पाई जाती है। तो उसको याद रखना कि जो मैदानी क्षेत्र होते हैं वहां पे anopheles कल्सिफिसिस और फिलिपिनेंसिस पाई जाती है। जो पहाड़ों के नीचे घाटियां होती हैं वहां पे फुटहिल में, वहां पे anopheles फ्लेविएटलिस और मिनिमस पाई जाती है। जबकि जो कोस्टल रीजन्स होते हैं समुद्र के किनारे, नदियों के किनारे, उनके पास anopheles संडाइकस और anopheles स्टेफेंसी पाई जाती है। समझ गए? तो इनको वाइवा के लिए याद रखना इंपॉर्टेंट है। अब याद रखना तो बोल दिया, तुम बोलोगे सर याद कैसे करेंगे जी तो बता दो। तो उसके लिए ना हम एक स्टोरी पढ़ेंगे। ये था हमारा भाई एंडी। एंडी की थी एक गर्लफ्रेंड स्टेफेंसी। अब स्टेफेंसी के वेशभूषा से आप देख लोगे कपड़ों से कि भाई एकदम शहरी लड़की है, अर्बन लाइफस्टाइल उसको पसंद है, तो वो थी अपनी अर्बन स्टेफेंसी। अर्बन स्टेफेंसी मतलब अर्बन मलेरिया कौन कराता है? anopheles स्टेफेंसी कराता है। तो ऐसे याद रख सकते हो, अर्बन स्टेफेंसी थी भाई की गर्लफ्रेंड एकदम, है ना। तो ऐसे याद कर सकते हो, एंडी भाई की जो गर्लफ्रेंड थी that was स्टेफेंसी नाम था उसका, जो कि एकदम अर्बन लाइफस्टाइल पसंद करती थी, अर्बन स्टेफेंसी।
अर्बन मलेरिया कौन कराएगा? anopheles स्टेफेंसी। ये याद हो गया। अब वापस आते हैं अपने एंडी भाई पे। एंडी क्यों? Andy, A N for Andy, A N for Anopheles. तो anopheles की स्पीशीज के बारे में तो हमको जानना है। तो एंडी भाई ने एक प्लान बनाया कि वो ना अपनी गर्लफ्रेंड स्टेफेंसी को लेके, पहले तो उसने प्लान बनाया कि कल मैं स्टेफेंसी को लेके कल प्लेन से जाऊंगा मैं फिलीपींस। उसके बाद वहां पे मैं जो फुट हिल है, जो घाटियां हैं, वहां पे मैं देखूंगा मिनी फ्लावर्स। उसके बाद संडे को मैं स्टेफेंसी के साथ कोस्टल रीजन में जाके ऐश करूंगा, बढ़िया घूमेंगे फिरेंगे हम लोग। समझ गए? तो ये है हमारे एंडी का प्लान कि कल प्लेन से फिलीपींस, उसके बाद फुट हिल्स में मिनी फ्लावर और coastal region Sunday, coastal Sunday with Stephensi. तो ये तीन याद रखना। पहला कल फिलीपींस इन प्लेन, दूसरा mini flowers at foot hill, तीसरा कोस्टल संडे विथ स्टेफेंसी। इससे क्या क्या हुआ? देखो, कल से हो जाएगा कल्सिफिसिस, फिलीपींस से हो जाएगा फिलिपिनेंसिस और प्लेन से हो जाएगा प्लेन रीजन, है ना। तो प्लेन रीजन में anopheles कल्सिफिसिस और anopheles फिलिपिनेंसिस पाए जाते हैं। ऐसे ही दूसरा है मिनी फ्लावर्स एट फुटहिल, तो फुटहिल रीजन में anopheles मिनिमस और anopheles फ्लावर्स हो जाएगा फ्लवियाटिलिस। तो फुटहिल रीजन में मिनिमस और फ्लवियाटिलिस पाए जाते हैं। ऐसे ही कोस्टल संडे विद स्टेफेंसी, तो कोस्टल से हो जाएगा कोस्टल रीजन में संडाइकस और स्टेफेंसी, कोस्टल रीजन में anopheles संडाइकस और anopheles स्टेफेंसी पाई जाती है। समझ गए? तो ऐसे याद करोगे तो आपको याद रहेगा कि अलग-अलग में कौन-कौन से रीजन में कौन-कौन सी anopheles की स्पीशीज पाई जाती है। याद हो गया? तो ऐसे याद करोगे तो चीजें आसान हो जाएंगी। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको mosquitoes के बारे में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई साहब सीधी सीधी बात है, mosquitoes पे आपको जो क्वेश्चन आते हैं, पहला तो आपको सीधा सीधा ये आ जाता है कि भाई डिफ्रेंशिएट करो anopheles और culex के बीच में, आ, इस पे आपको शॉर्ट नोट टाइप का आ सकता है। दूसरा आपको आ सकता है कि aedesaegyptiindex पे वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है कि भैया aedesaegyptiindex के बारे में बताओ, तो आपको फॉर्मूला वगैरह बताते आना चाहिए। और इनफैक्ट mosquitoes पे आपको शॉर्ट नोट आ सकता है, anopheles पे आ जाएगा, culex पे आ जाएगा, aedes पे आ जाएगा, mansonia में। तो वो जो पूरी की पूरी टेबल है उसको डिस्क्राइब कर दो अलग अलग। अगर anopheles पे आता है तो anopheles वाला पार्ट, culex आता है तो culex वाला पार्ट, aedes आता है तो aedes वाला पार्ट, mansonia आता है तो mansonia वाला पार्ट। ठीक, अब बात करूं अगर मैं वाइवा की, तो वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन कौन सी बीमारियां कराते हैं मच्छर, अलग अलग की अलग अलग बीमारियों के नाम आपको पता होना चाहिए।
उसके बाद वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि aedes को टाइगर मॉस्किटो क्यों बोलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद ब्रीडिंग हैबिट्स, ब्रीडिंग हैबिट्स पे वाइवा में कई बार पूछा जाता है कि सबकी ब्रीडिंग हैबिट्स अलग-अलग बताओ एग्जाम्पल्स के साथ। तो एग्जाम्पल्स के लिए फोटोज आपको दी गई हैं, ब्रीडिंग हैबिट्स यहाँ पे लिखी हुई हैं। उसके बाद एग्स, एग्स पे वाइवा आ जाता है कि सिंगल कौन से होते हैं और क्लस्टर कौन से होते हैं, इस पे वाइवा में पूछ लिया जाता है। ऐसी लार्वा, लार्वा में भी वाइवा पे सवाल पूछ लिया जाता है कि कौन सा पैरेलल और कौन सा एंगल देखिए परपेंडिकुलर होता है, ये पूछ लिया जाता है। साइफन ट्यूब पे सवाल आ जाता है कि किसमें साइफन ट्यूब होती है और किसमें साइफन ट्यूब नहीं होती है, इस पे भी वाइवा में सवाल पूछते हैं, ठीक। उसके बाद एडल्ट, सबसे ज्यादा वाइवा में सवाल तो एडल्ट पे पूछते हैं कि भैया कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, तो aedes और mansonia तो अलग ही देखने में मिल जाते हैं, और anopheles और culex में आपको समझाते आना चाहिए कौन सा हंचबैक करके बैठता है और कौन सा एंगल इंक्लाइन देके बैठता है, ठीक है। तो इस पे भी अब याद रखना कि स्पॉट्स पे भी आपको कई बार सवाल एडल्ट जो होते हैं, एडल्ट मॉस्किटो की फोटोज या उस पे आपको स्पॉट्स पे भी सवाल आ सकते हैं, तो स्पॉट्स के लिए भी याद रखना। aedes मच्छर स्पॉट्स के लिए बहुत सही होता है कि आपको स्पॉट्स में आ, सामने ही रख दिया, अब बताओ कि ये कौन सा मच्छर है, अलग ही समझ में आ जाता है, ब्लैक कलर व्हाइट कलर की धारियां अलग ही समझ में आ जाता है, तो ये भी पहचानते आना चाहिए। aedesaegyptiindex भाई साहब वेरी शॉर्ट नोट के लिए इंपॉर्टेंट और वाइवा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। aedesaegyptiindex का फॉर्मूला बता दो, आ, और एयरपोर्ट और सीपोर्ट के आसपास कितनी रेंज तक नहीं मिलना चाहिए ये, और इसका इंपॉर्टेंस बता दो, aedesaegyptiindex हम क्यों नापते हैं, ठीक है। तो ये भी आपका वाइवा में पूछा जाता है। उसके बाद वाइवा के लिए आपको पहला तो यही बोल देते हैं कि भैया मेल या फीमेल में से कौन खून चूसता है, तो ऐसा नहीं कि फीमेल्स बोल दे मेल खून चूसते हैं, मेल बोल दे फीमेल खून चूसती है, नहीं नहीं, वो तो हम इंसानों की परेशानी है। मच्छर बहुत ही सिंपल है, फीमेल ही खून चूसती है। उसके बाद एंथ्रोफिलिक और जूफिलिक क्या होता है ये पूछ लिया जाता है, एंडोफिलिया और एक्सोफिलिया क्या होता है ये पूछ लिया जाता है। वाइवा में अर्बन मलेरिया कौन सी anopheles की प्रजाति कराती है ये पूछा जाता है। प्लेन एरिया में कौन सी anopheles की प्रजाति मिलती है, फुट हिल्स में कौन सी मिलती है और कोस्टल रीजन्स में कौन सी मिलती है, ये भी वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है, तो ये याद रखना। उसके बाद बात करें अगर हम एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो हमको ये कईयों बार आ चुका है कि भैया anopheles से कौन सी बीमारी होती है, सबको पता बचपन से। उसके अलावा culex से होने वाली बीमारियां, aedes से होने वाली बीमारियां और mansonia से होने वाली बीमारियां, सब पे एमसीक्यू आए हुए हैं, कईयों बार आए हुए हैं, तो ये तो याद ही होने चाहिए। उसके बाद हमको सबसे ज्यादा लंबा कौन उड़ सकता है, लॉन्गेस्ट रेंज किसकी है, तो culex की है, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। टाइगर मॉस्किटो किसको कहते हैं, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। और aedes कितना उड़ता सकता है इस पे। आधी रात को कौन काटता है, लेग्स में या घुटने के नीचे कौन काटता है, इस पे सवाल आया हुआ है एमसीक्यू। दिन में कौन काटता है या फियरलेस और रिकरेंट बाइटर्स कौन होते हैं, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। डर्टी और पॉल्यूटेड वाटर में अंडे देना कौन पसंद करता है, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। एक्वेटिक प्लांट्स में कौन अंडे देना पसंद करता है, उस पे आया है, और उनके नाम पे भी एमसीक्यू आया है एक्वेटिक प्लांट्स पे। तो इनके नाम भी, नाम और साइंटिफिक नेम दोनों याद रखना, ठीक है। उसके बाद आता है अंडे। तो भैया कौन से सिंगली देते हैं, एक अंडे, एक एक अंडे देते हैं, कौन से क्लस्टर में, इस पे एक बार anopheles वाले पे आया हुआ है। बोट शेप्ड किस पे, किसके अंडे होते हैं, सिगार शेप किसके अंडे होते हैं और स्टार शेप किसके अंडे होते हैं, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। एमसीक्यू ये भी बहुत बार आया हुआ है कि किसका larva parallel to the water surface होता है और किसका परपेंडिकुलर होता है, इस पे एमसीक्यू आया हुआ है। कौन सरफेस फीडर होते हैं, इस पे आया है। किसमें साइफन ट्यूब नहीं होती है, इस पे आया हुआ है, और किसमें होती है, इस पे आया हुआ है। पेड़ पौधों की जड़ों में कौन लटके रहते हैं, किसके लार्वा, इस पे एमसीक्यू आया है। और पाल्मेट हेयर anopheles के लार्वा में होते हैं, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है, ठीक। anopheles के प्यूपे पे भी आया है कि इसके ब्रॉड एंड शॉर्ट होते हैं। देखो एक्सेप्शन पे आता है, बाकी तीनों तो एक जैसे हैं, तो इसका ब्रॉड और शॉर्ट होता है इसीलिए इस पे आया है। एंगल देके कौन सा बैठता है, तो anopheles दे बैठता है और उसके विंग स्पॉटेड होते हैं, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। aedes तो उसकी बॉडी शेप पे आए हुआ है कि भैया ब्लैक कलर की बॉडी, उस पर व्हाइट स्ट्रिप, इस पे एमसीक्यू आया है। और mansonia बड़ा सा ब्राउन कलर का होता है with speckles on wings and leg, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है ये, याद रखना, ठीक है। फिर कितनी रेंज तक, 400 मीटर तक आपको aedes नहीं, aedes फ्री होना चाहिए, सीपोर्ट एयरपोर्ट, इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। एग स्टेज कितनी होती है, लाइफ साइकिल कितनी होती है और लाइफ स्पैन कितना हुआ होता है मच्छर का, इस पे भी एमसीक्यू आए हुए हैं। तो ये नंबर्स याद रखना, सारे नंबर्स याद करने को नहीं बोलता हूँ, लेकिन यहाँ पे नंबर इंपॉर्टेंट है तो याद रखना, ठीक है। फीमेल कितना उड़ सकती है, तो करीब तीन किलोमीटर तक उड़ सकती है, ये भी एमसीक्यू आया है तो याद रखना। यहाँ पे एमसीक्यू आया हुआ है अर्बन मलेरिया anopheles की कौन सी प्रजाति कराती है, फुट हिल में anopheles मिनिमस मिलती है और कोस्टल रीजन में anopheles स्टेफेंसी मिलती है। इन पे भी एमसीक्यू आए हुए हैं तो इनको भी अच्छे से याद रखना, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो आपको mosquitoes यानी कि anopheles, culex, aedes और mansonia के बारे में पता होनी चाहिए, साथ में aedesaegyptiindex. तो ये सारी चीजें आपको पता ही होनी चाहिए। Thank you.